नमस्कार दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो होगी हमारी इलेक्ट्रिक गीजर में इलेक्ट्रिक रॉड को किस प्रकार फिट करें और फोर वायर के थर्मो स्टेट के कनेक्शन किस प्रकार करें दोस्तो यह जानने के लिए आप वीडियो को पूरा वाच करें अगर आपको मेर की नॉटिफेकिशन आपको समय पर मिल जाए अच्छा दोस्तों वीडियों करते हैं यहां पर हमने इलेक्टिक रॉड को फिट कर लिया है इलेक्टिक रॉड के नीचे हमने वाइट कलर की रवड की पैकिंग लगा दिया है ताकि पानी लीक नहों और यहां पर हम नटों को ल सबी नटों को लगाने के बाद हम इनके उपर बोल्ट करेंगे ताकि इलेक्टिक रॉड से पानी लीक नहों कि सबी नटों को लगा रहे हैं अभी एक नट और रहे गया है दो नट रहे हैं इनको लगाते दें और लगाने के बाद इनको अच्छे से टाइट करना है टाइट करेंगे ताकि पानी लीक ना हो यहां पर थर्मोस्टेट का सेंसर है यह और थर्मोस्टेट जो टेंपरेचर सेट करते हैं जो टेंपरेचर हमें करना होता है उसका सेंसर है और यहां पर फोर वायर का थर्मोस्टेट दिया हुआ इसमें इसमें नूटल फेस लगेंगे जो मैनलीड से आकर आती है मैनलीड स पर हमारा फेस जाएगा अब यहां पर हम connection कर लेते हैं मैं लिड्स से न्यूटल फेस आए बहार से हमने फेस को लगा दिया है इन पर लगा दिया और न्यूटल को भी लगा दिया है न्यूटल थर्मोस्टेट के इन पर लग चुका है और आउट से इलेक्रिक रोड के इन पर चला गया है फीदा और phase thermostate के in पर लग गया और out से phase सीधा temperature set करने वाले thermostate के in पर चला गया और temperature set करने वाले thermostate के out से phase सीधा जाकर electric rod के दूसरे point पर लग गया है इस प्रकार electric rod को neutral और phase मिल गए है जिससे electric rod पानी गरम करना सुरू कर देगी यहाँ पर हम गीजर में जनने वाली दो light होती हैं एक cut off वाली और एक दूसरी उनके connection भी हम यहाँ पर कर देंगे neutral phase देंगे एक light को जो diet जलती रहेगी जब हमारा पानी गरम होगा और दूसरी light को connection देंगे हम temperature set करने वाले thermostate के in और out से एक wire in पर लगा देंगे और दूसरी wire thermostate के out पर लगा देंगे लगा हो जब हो लगा लगा देंगे और दूसरी जब होगा उनके प्रूसरी टेर दूसरी जब होगा पार दोसरी अदी है